Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में, साथ में देखेंगे एक स्टॉक जो नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है या फिर आने वाले टाइम के लिए। बट सबसे पहले हम जाएंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप पर और आपको बताना चाहेंगे ये फ्री टेलीग्राम ग्रुप है आप लोग के लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन कर लीजिए। पिछले दो से तीन दिन की ट्रेड्स यहाँ पर मैंने अपडेट की हैं। One two three four five six seven eight nine ten eleven, eleven trades, ठीक है। आप जाके इनको देखिए, समझिए। इसके रिस्पेक्ट में जो प्रॉफिट है ना वो ऊपर बन चुका है, वो मैंने नहीं डाला, वो मैं कल डालूंगा। अब आपको पता होगा कि प्रीमियम कितने हाई चल रहे हैं निफ्टी के, बैंक निफ्टी के, फिन निफ्टी के, तो ट्रेड करना इतना इजी नहीं हो रहा है कम कैपिटल के साथ। तो पहले ही बोलूँगा, जब तक ये चल रहा है ना मामला इलेक्शन का, तब तक जब तक अब प्रीमियम सस्ते ना हो जाएँ तब तक आप कम काम करिए, लिमिटेड क्वांटिटी में काम करिए। चलिए अब देख लेते हैं जल्दी से वो स्टॉक, then उसके बाद हम बात करेंगे NIFTY 50 की। तो चलिए गाइस, स्टॉक जिसके बारे में बात करने वाले हैं एन एच पी सी लिमिटेड, काफ़ी बढ़िया स्टॉक है, अच्छा कर रहा है, ठीक है, हायर हाइज लगा रहा है। अब आपको ये कैसे देखना है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, सो that आप थोड़ा सा फोकस करके इस पे नज़र बना के रखें मंडे से, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से इसको एक सेकंड दो मुझे, सो अगर हम यहाँ से एक लाइन लेते हैं तो हमको मिलता है ये सपोर्ट एरिया, जिधर से ये बार-बार सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। इसका यहाँ पर आप लोगों को रेजिस्टेंस एरिया देखने को मिलता है, ठीक है। ट्रायंगल फॉर्मेशन हो रहा है, बहुत ही बढ़िया बात है। ब्रेक, ब्रेकआउट आने दो स्टॉक के अंदर, उसके बाद आप इसमें प्लानिंग कर सकते हैं। तो सही है, एक सौ दस रुपये के आसपास का स्टॉक है, वॉल्यूम भी अच्छी देखने को मिली है, तो आप इसको अपनी रडार पे रखिए, आने वाले टाइम में आपको ये बढ़िया मोमेंटम दे सकता है, ठीक है। अब बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में। स्टॉक मैंने आपको बता दिया, ठीक है, जिस पे आपको नज़र रखनी है। डेली चार्ट पे NIFTY 50 आप लोगों को सपोर्ट रेजिस्टेंस लेता हुआ नज़र आ रहा है, ये बात मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो उसके बारे में बात करने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। हम सीधे अपने पाँच मिनट के चार्ट पे आएंगे, मंडे की क्या प्लानिंग हो सकती है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। अच्छा, एक और चीज़ बता दूँ, डाउ जोन्स काफ़ी बढ़िया पॉजिटिव है, ठीक है, इस चीज़ पे ध्यान रखना। 1.5% के आसपास अप था, साथ में हमारा गिफ्ट निफ्टी भी पॉजिटिव है। अब यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन नज़र आ रही है आप लोगों से, आप लोगों को ऊपर से, ये एक रेजिस्टेंस बनने वाला है आप लोगों के लिए, ठीक है, इस चीज़ पे ध्यान रखना। अब प्लानिंग क्या है वो बता देता हूँ। देखो, वही लोग ट्रेड करें जिनके पास पैसा ज़्यादा है, क्योंकि प्रीमियम चार सौ रुपये के आसपास थे, देखते हैं मंडे को क्या मेल्ट होता है क्या नहीं, या फिर उम्मीद करो कि उसी के आसपास ही मिलेगा, ठीक है। ये आपको क्या देखने को मिल रहा है, resistance area, resistance area, resistance area. इसके ऊपर निकलेगा तब हम प्लान करेंगे, पहली चीज़, ठीक है। दूसरा आपका अगेन रेजिस्टेंस बनेगा ये वाला एरिया बाईस हज़ार छः सौ अस्सी, यानी कि इसके ऊपर निकल के ये भी एक रेजिस्टेंस बनेगा, तो ये चीज़ भी ध्यान रखो। ये जब निकलेगा तो आपका अगला रेजिस्टेंस है बाईस हज़ार सात सौ, बाईस हज़ार सात सौ बीस और उसके बाद बाईस हज़ार आठ सौ। तो ऊपर की साइड आपको बढ़िया रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। मार्केट फटेगा तो फिर कहीं नहीं रुकेगा, फिर वो ऐसा कुछ बड़ा सा तीन चार कैंडल में ही फट जाएगा, पाँच पाँच दस दस मिनट की कैंडल फटाक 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 कुछ इस तरीके से निकल जाएगा, ठीक है। अगर इलेक्शन के इम्पैक्ट की वजह से निकलता है उस केस में तो फिर सारे सपोर्ट रेजिस्टेंस किसी काम के नहीं रहेंगे, प्राइस एक्शन बाहर में चला जाएगा। डाउन साइड की प्लानिंग हमको करनी है जब हमारा मार्केट बाईस हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे निकलता है, ठीक है। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट एक सपोर्ट एरिया है, हम चाहते हैं कि ये टूटे। देन हमारा मार्केट का पहला टारगेट बाईस हज़ार चार सौ तीस, बाईस हज़ार चार सौ चालीस, दूसरा टारगेट बाईस हज़ार तीन सौ साठ, बीच में बाईस हज़ार तीन सौ का एक और एरिया है। राउंड लेवल पे हमेशा मार्केट रिस्पेक्ट करता है, तो वो चीज़ आप ध्यान रखिए। आपका काम क्या है, लिंक टेलीग्राम की कहाँ मिलेगी आपको, डिस्क्रिप्शन में, और कहीं से ज्वाइन मत करना। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना चाहते हो तो मेरे से पूछ सकते हो। बाकी बातें बैंक निफ्टी की वीडियो में और एक और स्टॉक बैंक निफ्टी की वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.